Hello everyone, welcome to Trending Economics. इस वीडियो में हम समझने वाले हैं साक्षरता दर क्या होता है, जिसको इंग्लिश में Literacy Rate कहते हैं। आइए समझते हैं, ये भारत के परिप्रेक्ष्य में बताया जा रहा है। सात वर्ष या उससे ऊपर की आयु के ऐसे सभी व्यक्ति जो किसी भी भाषा में पढ़ने लिखने में सक्षम हैं वे साक्षर कहलाते हैं, मतलब लिटरेट कहलाते हैं। सात वर्ष या तथा उससे ऊपर। उन्नीस सौ इक्यासी से पूर्व पाँच वर्ष या उससे ऊपर के आयु वर्ग को साक्षर माना जाता था। उन्नीस सौ इक्यासी से पहले पाँच वर्ष माना जाता था, अब ये सात वर्ष है। वे व्यक्ति जो पढ़ तो सकते हैं परंतु लिख नहीं सकते हैं, उन्हें साक्षर नहीं कहा जा सकता। मतलब आपको पढ़ना भी आना चाहिए, लिखना भी आना चाहिए, कोई भी भाषा हो सकती है, हिंदी, इंग्लिश, कुछ भी हो सकती है। छः वर्ष अथवा उससे कम आयु के सभी बच्चों को, चाहे वे स्कूल भी जाते हों और कुछ लिखना पढ़ना भी सीख गए हों, लेकिन उन्हें निरक्षर यानी इलिटरेट माना जाता है। तो आपका अगर बच्चा छः साल का है, सात साल के नीचे है, वो सब कुछ जानता है, फिर वो इलिटरेट माना जाएगा। इसका एक फार्मूला होता है प्रभावी साक्षरता दर। जो प्रभावी साक्षरता दर होता है उसकी फार्मूला है सात वर्ष एवं उससे अधिक आयु वर्ग के साक्षरों की संख्या बटे सात वर्ष एवं उससे अधिक आयु की कुल जनसंख्या को सौ से गुणा कर देंगे। दूसरा जो है अशोधित साक्षरता दर, इसमें क्या होगा, कुल साक्षर लोगों की संख्या बटे देश की कुल जनसंख्या क्या है, उसको अगर सौ से गुणा कर देंगे तो हमें अशोधित साक्षरता दर मिल जाएगी।